नमस्कार, Masteer Recipes में सभी का स्वागत। तो टिफिन में बच्चों को अच्छे लगने वाले व्यंजन जो है वो हमेशा मैं बनाता हूँ और मम्मियों की डिमांड होती है, पर अभी इस ये माहौल ऐसा है कि बच्चे स्कूल जो है घर से ही करते हैं, पर क्यों ना ऐसा करें कि स्कूल नहीं है इसके बावजूद भी स्कूल का माहौल एक तैयार करें। बच्चे जब कंप्यूटर के सामने बैठते हैं तो उनको कहना कि चलो भैया स्कूल का यूनिफॉर्म पहनो और टिफिन जो है उसको साथ में दे दो, चलो स्कूल चले हम वाला जो माहौल है वो बरकरार रखें। तो आज का जो व्यंजन है बहुत ही बढ़िया है, hara bhara kabab, और सिंपल तरीके से बनाए। देखिए सामग्री क्या लगती है। हम जब रेस्टोरेंट में खाना खाने जाते हैं तो लोग मंगाते हैं अक्सर इसे। तो ये हरे मटर का इस्तेमाल होता है। जब मटर का सीज़न है तो उससे बनाइए, नहीं है तो फ्रोज़न मटर भी इस्तेमाल करो, पर सूखे मटर बिल्कुल इस्तेमाल नहीं करना। और जिस तरीके से हम आज यहाँ पे बनाएंगे तो ये हरे भरे कबाब बगैर तले, हाँ बगैर तले आप डीप फ्रीज में रख दो। पंद्रह दिन, बीस दिन, एक महीना, कितने भी दिन आप रख सकते हो। जैसे आपको देना है उसको निकालना है, पाँच सात मिनट नॉर्मल टेम्परेचर पे आए तुरंत डीप फ्राई करना और बच्चे के लिए या खुद के लिए या मेहमानों के लिए आप दे सकते हैं। सबसे पहले पैन में तेल की मात्रा बिल्कुल कम, क्योंकि ये डीप फ्राई होता बाद में, तो थोड़े से तेल में हम ये अदरक और लहसुन दोनों को का जो पेस्ट है वो बढ़िया भून लेते हैं। अब इसी में हम डालेंगे थोड़ी सी हल्दी, धनिया पाउडर, जीरा पाउडर और ये क्रश की हुई हरी मिर्च। अब हरी मिर्ची जब हम लेते हैं, हरी मिर्च इसमें डालते हैं तो बच्चों के लिए हम दे रहे हैं, इस बात का ध्यान रखें। यदि बच्चों के लिए नहीं बनाना है तो आप अपने हिसाब से हरी मिर्च डालिए। अब इसके बाद हम डालेंगे थोड़ा सा अमचूर पाउडर, स्वादानुसार नमक, शक्कर और कसूरी मेथी। अब इसको अच्छे से भूनना है, बिल्कुल ड्राई फॉर्म में, धीमी आंच में, और भरपूर हम डालेंगे हरी धनिया। अब हरी धनिया डालने के दो पर्पज है, एक तो हरी धनिया का स्वाद उसमें आएगा और दूसरा जो है इसका जो गीलापन है उतना ही गीलापन मसाले में चाहिए। और बाद में क्या करेंगे, मसाला जब हम ठंडा करेंगे तो वो गीलापन निकल जाएगा। चलिए मसाला ठंडा कर लें। अब इसमें हरे मटर जो हमें डालना है, ये तो यदि फ्रेश हो तो मिक्सी में बारीक कर लो, और यदि फ्रोज़न हो तो भी उसको निकाल के उसका पानी पूरा छान लो और उसके बाद में इसको मिक्सी में बारीक करना है। इसके बाद में ब्रेड क्रम्स हमें बनाना है। तो ब्रेड क्रम्ब बनाते समय कई लोग क्या करते हैं, पूरा ब्रेड लेके मिक्सी में बारीक करते हैं, वैसे नहीं करना है। उसकी साइड्स जो है वो काट के हम अलग रख देंगे और बीच वाला जो पोर्शन है फ्रेश ब्रेड का थोड़ा थोड़ा लेना। मैंने दस ब्रेड के ब्रेड क्रम्स यदि बनाना है हमको तो तीन तीन चार चार ब्रेड मिक्सर में डालो, घुमाओ, उसके ब्रेड क्रम्स बनाओ और फिर दूसरा लॉट लेना। चलिए, जो सूखा मसाला हमने बनाया ये भी आप ऐसे ही फ्रिज में रख सकते हो। कभी आपको आ, कटलेट बनाना है या hara bhara kabab बनाना है या बटाटे वड़ा बनाना है तो कुछ नहीं, आलू में ये मसाला डालो, मिक्स करो और आप कोई भी व्यंजन बना सकते हो। अब देखिए हमारे पास ग्रीन पीस तैयार है, ब्रेड क्रम्स भी तैयार है और ये मसाला भी तैयार है। अब ग्रीन पीस, आलू और ये मसाला हम एक साथ इकट्ठा कर लेंगे, मिला लेंगे। अब देखिए इसमें हमने हरे मटर भी डाल दिए, मसाला, आलू, ये सब मिश्रण मिला लेंगे। और मिलाते समय ये थोड़ा सा गीला लग रहा है तो हम क्या करेंगे, इसमें ये ब्रेड क्रम्ब जो मैंने बनाया वो डाल देंगे और इसको मिला लेंगे। एक छोटी टिप मैं आपको दे देता हूँ कि जैसे ये मसाला बनाते समय एक ये मटार मुझे मिल गया तो ये मटार हमें क्रश करना है, क्योंकि क्या होता है कि जब हम इसको डीप फ्राई करते हैं तो ये पूरा मटार फूटता है तेल में और वो स्पॉइल होता है, इसलिए थोड़ा सा ये प्रिकॉशन लेना है। अब इसके ऊपर मैं थोड़ा कॉर्नस्टार्च डाल देता हूँ ताकि इसका थोड़ा सा जो गीलापन है वो भी निकल जाए। पर ये जब कॉर्नस्टार्च हम डालते हैं तो एक बात का ध्यान जरूर रखना, इसको मिक्स नहीं करना है। जैसे मिक्स करोगे तो वो पानी वैसे के वैसे रहे, ऊपर ही से डाल के ऐसे रख दो। जब हम इसके ऐसे बॉल्स बनाएंगे उस समय थोड़ा थोड़ा लेंगे। अब इसकी हम स्लरी बना लेते हैं कॉर्नस्टार्च की। चलिए ब्रेड क्रम्स तैयार है, उसके बाद में स्लरी तैयार है कॉर्नस्टार्च की और ये मसाला भी तैयार है। अब इसका शेप आपको जैसे चाहिए, जैसे गोल चाहिए, लंबा चाहिए, वैसे हम बना लेंगे। और ये मैंने बना लिया। अब हम डालेंगे इस कॉर्नस्टार्च के मिश्रण में, इसका अच्छा कोटिंग इस पे करके फिर हम इसको मिलाएंगे ब्रेड क्रम्स में। अब इस प्रकार से सारे बना के हम इसको डिफ्रीज करेंगे एक से डेढ़ घंटा, ठीक है ना। और इसके बाद हम इसको डीप फ्राई करेंगे। तो ये एक से डेढ़ घंटा डीप फ्रीज में रखने के बाद आप चाहे पंद्रह दिन रखो, बीस दिन रखो, कुछ होने वाला नहीं, वैसे ही रख देना। तेल इतना गर्म करो कि उसमें धुआं निकलने लगे और उसके बाद में सिम करो गैस और फिर इसको बढ़िया सुनहरे कलर में डीप फ्राई करो।
रेसिपीजच्या सगळ्या एपिसोडमध्ये जास्तीत जास्त तांबा, पितळ किंवा लोखंड याचा वापर करत असतो. तर या सगळ्या भांड्यांचे काही प्रकार आमच्या चॅनलवर उपलब्ध आहेत. मास्टर रेसिपीजचं जे स्टोअर आहे त्याच्यामध्ये खास तुमच्यासाठी काही जुनी भांडीसुद्धा आणलेली आहेत आणि काही नवीनसुद्धा आहेत. ही सगळी तुम्हाला जर हवी असतील तर खाली व्हॉट्सॲप नंबर दिलेला आहे. तुरंत खाओ, ठंडा मत करो और देखते रहो Masteer Recipes. नमस्कार. बघताय काय? शामिल व्हा.